अब दोहरा लेखा प्रणाली के बारे में हमने इतनी सारी बातें जान ली, लेकिन ये सोचिए कि इसको दोहरा लेखा प्रणाली हम कहते क्यों हैं। आइए इस पर एक नज़र डालें। वास्तव में इसके दोहरा लेखा प्रणाली कहने के पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि इसमें प्रत्येक व्यवहार के दो पक्षकार होते हैं। जैसे कि हमने इसकी विशेषताओं में भी देखा, जब हम इसकी मीनिंग समझ रहे थे तो भी हमने देखा कि जो भी व्यवहार होंगे उसके कम से कम दो पक्षकार होंगे। अगर क्रय संबंधी कोई व्यवहार है, चाहे वो नगद हो चाहे उधार, तो उसके हमने देखा है कि दो पक्षकार होते हैं। एक माल खरीदने वाला होता है तो दूसरा बेचने वाला होता है। हालांकि जो क्रेता व्यापारी होता है वो अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में क्रय संबंधी प्रविष्टियां करता है और जो विक्रेता व्यापारी होता है वो अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में विक्रय संबंधी प्रविष्टियां करता है। लेकिन कुल मिलाकर ये तो हम देख रहे हैं कि पक्षकार दो हैं, एक व्यक्ति माल बेचना चाहेगा तभी दूसरा व्यक्ति उसको खरीदेगा। अगर हम अवास्तविक खातों पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं वेतन चुकाया। जब इस तरह से पॉइंट्स आते हैं तो एक व्यक्ति अगर वेतन चुका रहा है, जो मालिक है, ऑनर जो है, अगर वो वेतन चुका रहा है तो कोई ना कोई व्यक्ति उसको प्राप्त करता है। बात करें अगर हम अकाउंटेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं जब इसको, तो वेतन अगर दिया तो दो चीज़ें हैं। एक तो खर्च पे हम उसको मेंशन करते हैं कि खर्च का नाम क्या है, और दूसरा हम देखते हैं कि जब वेतन दिया गया तो फर्म से क्या गई, रोकड़ गई। सेम इसी तरह से हम लाभ हानि या आय व्यय के बारे में जितनी भी प्रविष्टियां करते हैं वहां पर हम देखते हैं कि प्रत्येक प्रविष्टियों के दो पक्षकार जरूर होते हैं, जिसे हम डेबिट और क्रेडिट के नाम से जानते हैं, जिसके बारे में हमने अभी बहुत अच्छे से अध्ययन किया है कि क्या है डेबिट और क्रेडिट, किस तरह से इनकी प्रविष्टियां डेबिट और क्रेडिट साइड में की जाती हैं। तो क्योंकि प्रत्येक व्यवहार के दो पक्षकार होते हैं इसलिए हम इनको दोहरा लेखा प्रणाली के नाम से जानते हैं। दूसरी बात ये महत्वपूर्ण है यहाँ पर कि सौदा जो होता है वो दोनों व्यापारी की पुस्तकों में किया जाता है, किया जाना जरूरी होता है, और इसलिए भी इसको दोहरा लेखा प्रणाली कहा जाता है कि दो व्यापारी इससे प्रभावित होते हैं, दो व्यापार इससे प्रभावित होते हैं और दोनों व्यापार जो होते हैं वो अलग-अलग तरह से इसका लेखा अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में, अपने लेखा पुस्तकों में करते हैं। तो हम शुरू से अगर हम इसकी विशेषताओं पर नज़र डालें, हम इसके अर्थ पर, परिभाषाओं पर नज़र डालें तो बहुत अच्छे से स्पष्ट हो जाता है कि आखिर ऐसा क्या कारण है जिसके लिए हम इसको दोहरा लेखा प्रणाली या द्विप्रविष्टि प्रणाली यानी डबल एंट्री सिस्टम कहते हैं। अब यहाँ हम देखें कि दोहरा लेखा प्रणाली के भाग कितने हैं, प्रमुख भाग कितने हैं। क्या डबल एंट्री सिस्टम बोल देने से लेखांकन का कार्य केवल डेबिट और क्रेडिट में खत्म हो जाता है या कहीं और आगे इसकी प्रक्रिया जाती है? तो जब हम इसके प्रमुख भागों की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने आता है जनरल यानी कि प्रमुख लेखे, प्रारंभिक लेखे, और उसके बाद आता है लेजर यानी कि वर्गीकरण। तीसरा प्रोसेस होता है बाकी निकालना यानी कि बैलेंसिंग करना, और चौथा प्रोसेस होता है समराइज करना यानी कि सारांश बताना, जिसके अंतर्गत हम व्यापार खाता बनाते हैं। सबसे पहले तो हम तलपट बनाते हैं, फिर व्यापार खाता बनाते हैं, लाभ हानि खाता बनाते हैं, फिर हम फर्म का एक आर्थिक चिट्ठा बनाते हैं फाइनली, इसीलिए हम इसको बोलते हैं फाइनल अकाउंट्स। तो क्या है इस पूरी प्रक्रिया में लेखांकन के नियम क्या हैं, किस तरह से ये पूरी प्रक्रिया चलेगी, इनको हम विस्तार में जानेंगे। लेकिन सबसे पहले आइए नज़र डालें प्रारंभिक लेखों पर, यानी प्रारंभिक लेखे जनरल एंट्रीज क्या हैं। इसके पहले हमने देखा था कि जब हम प्रारंभिक लेखे यानी जनरल करते हैं तो हम कुछ गोल्डन रूल फॉलो करते हैं। हमने देखा था कि गोल्डन रूल के अंतर्गत तीन तरह के खाते होते हैं, व्यक्तिगत खाता, वास्तविक खाता और अवास्तविक खाता। और किस तरह से नियम होते हैं इनमें प्रविष्टि करने के, जैसे एक शॉर्ट में हम देख लें तो व्यक्तिगत खाते में जो पाने वाला व्यक्ति होता है वो डेबिट और देने वाला व्यक्ति जो होता है वो क्रेडिट होता है। वास्तविक खाता जो होता है वो माल या रोकड़ से संबंधित होता है। यहाँ हम देखते हैं कि वस्तु या रोकड़ जब व्यापार में आती है तो डेबिट होती है और जब व्यापार से जाती है तो क्रेडिट होती है। तीसरा हमने देखा अवास्तविक खाता, जिसमें हम लाभ हानि या आय व्यय से संबंधित प्रविष्टियां करते हैं। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि जितने भी व्यय हैं, जितनी भी हानियां हैं, वो सबके सब डेबिट पक्ष में आती हैं और जितने भी लाभ है, जितने आय हैं, वो सबके सब क्रेडिट पक्ष में आते हैं। तो एक तो ये जो प्रविष्टियां की जाती है ये प्रारंभिक लेखों के आधार पर की जाती हैं और इन्हें हम जनरल कहते हैं। और एक तरीके से देखा जाए तो जिस विषय पर हम बात कर रहे हैं दोहरा लेखा प्रणाली पर, उसका उसकी जो सबसे प्रारंभिक जो चरण होता है उसके अंतर्गत जनरल में लेखे किए जाते हैं। कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर अगर हम नज़र डालें तो प्रारंभिक पुस्तकों के स्वरूप का जो निर्धारण होता है वो व्यापार का जो की जो प्रकृति है या हम कहें उनका जो स्वरूप है उसके आधार पर निर्धारित किया जाता है कि कोई व्यक्ति किस तरह का व्यापार कर रहा है, व्यापार का आकार क्या है, छोटा व्यापार है या बड़ा व्यापार है, केवल जनरल से काम चल सकता है या फिर प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाएगा, फाइनल अकाउंट तक जाना ज़रूरी है। तो ऐसे बहुत सी चीज़ें होती हैं जिनको एनालिसिस करके ये डिसाइड किया जाता है कि प्रारंभिक लेखों के साथ साथ और आगे की प्रक्रिया में किन किन अकाउंट्स का प्रयोग यहाँ पर करना होता है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम देखते हैं कि बड़े व्यापारी जो होते हैं वो जनरल केवल जनरल के स्थान पर बहुत सारी छोटी मोटी बहिया भी रखते हैं, जिनके बारे में हम आगे के अध्याय में देखेंगे। जैसे यहाँ पर हम एक नज़र डालें तो इसके अंतर्गत क्रय बही, विक्रय बही, क्रय वापसी बही, विक्रय वापसी बही, प्राप्य विपत्र बही और इस तरह की बहुत सारी बहियों का हम लेखा करते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें कि बड़े व्यापार जो होते हैं उनमें केवल मात्र जनरल से ही काम क्यों नहीं चल सकता। क्या होता है कि जो बृहद पैमाने के जो व्यापार होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं कि बड़े व्यापार हैं, उनमें दैनिक सौदों की जो संख्या होती है, रोज रोज की लेन देनों की जो संख्या होती है वो बहुत अधिक होती है। दूसरी बात, राशि की अगर हम बात करें, अमाउंट की अगर हम बात करें तो वहाँ पर जो पैसों का जो लेन देन होता है, आय व्यय जो होते हैं या लाभ हानि जो होती है वो बाकी बिजनेस की अपेक्षा काफ़ी अधिक होती है। तो सारे के सारे लेखों को एक जनरल में लिख देना, फिर उसको एनालिसिस करना, लेजर बनाना कहीं ना कहीं थोड़ी सी कठिन प्रक्रिया हो जाती है। यही कारण है कि सिर्फ जनरल को यूज़ ना करते हुए अन्य बहुत सारी बहियों को भी यूज़ किया जाता है। आइए देखते हैं कैसा होता है इन बहियों का प्रारूप, किस तरह से इनमें प्रविष्टियां की जाती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं मुख्य जनरल यानी जनरल एंट्रीज जब हम करते हैं तो किस तरह के प्रारूप को हम फॉलो करते हैं। यहाँ पर जनरल के लिए हम जिस प्रारूप को फॉलो करते हैं उसके अंतर्गत चार कॉलम होते हैं, जिसमें हम देख रहे हैं कि पहला कॉलम जो होता है वो यहाँ पर डेट का होता है। उसके बाद हम पर्टिकुलर यानी कि विवरण का कॉलम बनाते हैं। साथ में हम यहाँ पर खाता पृष्ठ भी एक ले लेते हैं एल एफ की, जहाँ से वो जनरल की एंट्रीज निकाल कर लाई गई है उन खातों का की संख्या क्या है। और उसके बाद फिर यहाँ पर दो कॉलम एक साइज के होते हैं जिनमें हम डेबिट और क्रेडिट अमाउंट की एंट्रीज करते हैं। और यहाँ पर जब हम किसी जनरल की पोस्टिंग करते हैं तो किस तरह से हम इसकी एंट्री करते हैं उसको हम एक उदाहरण से जानेंगे। मान लीजिए यहाँ पर एक पॉइंट्स हमको मिलता है, नगद माल खरीदा। तो जैसे कि हमने पहले भी देखा कि जब हम नगद माल खरीदेंगे तो गोल्डन रूल हमको यहाँ पर फॉलो करना है। अकाउंटेंसी का गोल्डन रूल ये कहता है कि हमको सबसे पहले ये कॉन्सेंट्रेट करना है कि जो भी व्यवहार हो रहा है उससे कौन-कौन से दो पक्षकार प्रभावित हो रहे हैं। अगर कोई व्यापारी नगद माल खरीदेगा तो उसके पास क्या आएगा और उसके पास से क्या जाएगा, ये दो चीज़ें समझनी होती हैं। जब भी कोई व्यापारी नगद माल खरीदता है तो जाहिर सी बात है माल वो खरीद रहा है, चाहे वो नगद खरीदे या फिर उधार खरीदे, दोनों ही कंडीशन में उस व्यापारी के पास माल आएगा।
लेकिन देखना यह है कि उधार खरीद रहा है कि नगद खरीद रहा है, क्योंकि अगर वो उधार खरीदता है तब तो उसके पास से राशि जाएगी नहीं, बल्कि कोई ना कोई उसका लेनदार बनेगा जिससे वो व्यक्ति, वो व्यापारी उधार खरीद रहा है। लेकिन दूसरी कंडीशन, अगर वो नगद खरीद रहा है तो ऐसी कंडीशन में तो उसके पास से कैश जाएगी। तो यहाँ अगर हम बात करें नगद माल खरीदा की, तो सीधा सीधा सा हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि यहाँ व्यापारी के पास माल आया है और नगद राशि उसके पास से गई है। तो हमने वास्तविक खातों के अंतर्गत देखा कि माल या रोकड़ अगर व्यापार में आए तो डेबिट, और माल या रोकड़ अगर व्यापार से जाए तो क्रेडिट। ऐसी कंडीशन में क्योंकि माल व्यापारी के पास आ रहा है तो वो यहाँ पर एंट्री करेगा माल खाता डेबिट। उससे भी बेटर होगा कि अगर वो माल की जगह क्रय खाता डेबिट लिखे। आप माल खाता भी डेबिट लिखते हैं तो भी सही है, क्रय खाता भी डेबिट करते हैं तो भी सही है, लेकिन जब हम इसके आधार पर लेजर बनाएंगे, वर्गीकरण करेंगे, तो कहीं ना कहीं हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि माल कौन सा था, खरीदा हुआ माल था या बेचा गया माल। तो बहुत अच्छा होगा कि हम माल खरीदते हैं तो उसमें हम माल के स्थान पर क्रय शब्द का प्रयोग करें। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री में डेबिट हो जाएगा क्रय खाता डेबिट या फिर परचेस अकाउंट डेबिट। और क्योंकि जब नगद माल खरीदा गया तो व्यापार से रोकड़ गई, कैश जो है वो गई, और अगर रोकड़ व्यापार से जाती है तो गोल्डन रूल के अकॉर्डिंग हम उसको क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे क्रय खाता डेबिट रोकड़ खाता से, purchase account debit to cash account. किस तरह से हम इसकी प्रविष्टि करेंगे, हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सबसे पहले तो हम डेट डालेंगे, जो भी डेट दी गई हो। उसके बाद हम किस तरह से डेबिट की जो अमाउंट, डेबिट का जो पॉइंट है उसको एक कॉर्नर में लिखेंगे, बीच में हम क्रेडिट का जो पॉइंट है उसको लिखेंगे। लेकिन एक चीज हमको यहाँ पर ध्यान रखनी है, डेबिट के सामने हमने डेबिट मेंशन किया, लेकिन क्रेडिट के सामने हमको क्रेडिट शब्द का प्रयोग ना करके या तो हमको यहाँ पर लिखना है रोकड़ खाता से, या फिर अगर हम इंग्लिश में बनाते हैं तो हमको लिखना है टू कैश अकाउंट। यानी हमारी प्रॉपर एक जनरल एंट्री हो जाती है यहाँ पे क्रय खाता डेबिट रोकड़ खाता से, या फिर purchase account debit to cash account. Amount हमको किस तरह से लिखनी है, जब हम प्रारंभिक लेखिए जनरल करना स्टार्ट करते हैं स्टार्टिंग प्रोसेस में, तो बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि अमाउंट किस तरह से लिखें। दो कॉलम हमको स्पष्ट रूप से यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन किसके सामने कौन सी अमाउंट लिखनी है ये हम नहीं समझ पाते। हमने दोहरा लेखा प्रणाली की विशेषताओं के अंतर्गत देखा था कि हालांकि एक व्यवहार के दो पक्षकार होते हैं, लेकिन राशियों की जो प्रविष्टि होती है वो एक एंट्री में दोनों पक्षकारों में समान रूप से की जाती है।
माल खरीदा गया है और रोकड़ दी गई है तो ज़ाहिर सी बात है जितने का माल खरीदा उतने की रोकड़ दी। जितनी एंट्री हम परचेस में करेंगे उतनी ही एंट्री हम कैश में करेंगे। तो यहाँ पर क्योंकि परचेस अकाउंट डेबिट हो रहा है, यानी कि क्रय खाता डेबिट हो रहा है, तो हम क्रय खाता के ठीक सामने डेबिट वाले कॉलम में इसकी अमाउंट लिखेंगे। मान लीजिए वो अमाउंट वन थाउज़ेंड है और उतनी ही राशि क्योंकि फर्म से चले गई, तो हम यहाँ पर कैश के क्रेडिट साइड में, जहाँ पर हमने टू कैश लिखा हुआ है उसके क्रेडिट साइड में हम 1000 के अमाउंट क्रेडिट वाले कॉलम में, क्रेडिट पोर्शन में उसकी एंट्री हम करेंगे। तो ये तो हमने बात की जनरल की, यानी फ़र्स्ट प्रोसेस। दोहरा लेखा प्रणाली की जब हम बात करते हैं तो उसका जो फ़र्स्ट प्रोसेस है वहां पर हम इस तरह से प्रविष्टि करेंगे। बात कर रहे हैं हम बड़े व्यापारियों की जो जनरल के साथ साथ अन्य लेखे भी करते हैं। तो कई बार व्यापारी क्रय बही अलग से बनाते हैं, विक्रय बही अलग से बनाते हैं, क्रय वापसी, विक्रय वापसी और रोकड़ बही। यहाँ पर जो उधार व्यवहार होते हैं उनको अलग कर दिया जाता है, यानी क्रय बही बनाने का उद्देश्य होता है कि केवल उधार क्रय को ही क्रय बही में लिखा जाएगा। विक्रय बही बनाने का उद्देश्य होता है कि केवल उधार विक्रय को ही विक्रय बही में लिखा जाएगा। इसी तरह से उधार क्रय और उधार विक्रय वापसी की जो एंट्री होती है उनके लिए अलग से अकाउंट बना दिया जाता है। अब बात ये आती है तो फिर नगद का क्या करें, कैश की एंट्री कहाँ की जाएगी? तो एक तो हम जनरल में उसकी प्रविष्टि करते हैं और साथ में हम बना देते हैं कैश अकाउंट, यानी कि रोकड़ खाता। आइए देखते हैं कि क्रय बही का क्या प्रारूप है, किस तरह से इसमें प्रविष्टि की जाती है। तो क्रय बही का प्रारूप हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, बहुत सामान्य सा एक प्रारूप होता है। मुख्य जो इसमें कॉलम हमको दिखाई दे रहा है वो है विवरण का, हालांकि इसमें हम तिथि भी देख रहे हैं, विवरण भी देख रहे हैं, यानी डेट एंड पर्टिकुलर देख रहे हैं। उसके बाद हम इसमें एक राशि और फिर हम इसमें दो राशि का कॉलम देख रहे हैं, जिसमें हम एक इंटरनल अमाउंट कॉलम बोलते हैं और एक एक्सटर्नल अमाउंट कॉलम बोलते हैं, यानी राशि और अंतिम राशि। तो यहाँ पर जब हम क्रय बही की बात करते हैं तो हमको ध्यान रखना है कि केवल और केवल उधार क्रय की प्रविष्टि ही हमको इसके अंतर्गत करनी है, नगद क्रय की प्रविष्टि हमको यहाँ पर नहीं करनी है। अगर मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पर हम देखें कि राम से माल खरीदा, राम एक व्यक्ति है जिससे माल खरीदा गया है, नाम से ही स्पष्ट हो जा रहा है, अगर कहीं पर नाम दिया हुआ है व्यक्ति का तो हम ये मान लेते हैं कि वो उधार व्यवहार है, चाहे क्रय हो या विक्रय हो। अगर नगद स्पष्ट रूप से दिया है कि नगद खरीदा तब तो हम समझ जाते हैं कि नगद क्रय विक्रय हुआ है, लेकिन क्योंकि नाम दिया गया है तो हम यहाँ पर समझ जाते हैं कि उधार व्यवहार ये है। तो यहाँ पर हम पूरा का पूरा डिटेल लिखेंगे, डेट डालेंगे पहले, फिर हम पूरा का पूरा डिटेल लिखेंगे। यहाँ पर हमको जनरल पोस्टिंग नहीं करनी है, यहाँ हम पूरा का पूरा डिटेल लिखेंगे। राम से माल खरीदा, और अगर बट्टा संबंधी कोई व्यवहार है तो हम उसको कैलकुलेट करेंगे इंटरनल कॉलम में और फाइनल कैलकुलेशन को हम एक्सटर्नल कॉलम में लिखेंगे। लेकिन अगर बट्टा से रिलेटेड कोई पॉइंट नहीं है, डायरेक्ट परचेस दिया हुआ है, सिर्फ माल खरीदा दिया हुआ है, तो हम डायरेक्ट इस अमाउंट को लिख देंगे फाइनल अमाउंट कॉलम में, जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि पाँच हज़ार रुपये हमने फाइनल अमाउंट कॉलम में लिख दिया। दूसरी बात, अगर किसी व्यक्ति से माल खरीदा गया, यानी उधार माल खरीदा गया, और वो जो उधार माल है उस पर बट्टा भी है, व्यापारिक बट्टा भी है, तो हम किस तरह से प्रविष्टि करते हैं? ऐसी कंडीशन में मान लीजिए उधार माल खरीदा गया है मोहन से, तो यहाँ पर हम लिखेंगे स्पष्ट रूप से मोहन से उधार माल खरीदा, अमाउंट जिसे हम यहाँ पर लिखते हैं एक हज़ार और बट्टा है इस पर दस प्रतिशत, तो हम इसको विवरण के कॉलम में ही लिखेंगे माइनस टेन परसेंट डिस्काउंट, दस प्रतिशत बट्टा, एक हज़ार का दस प्रतिशत हम बट्टा निकालेंगे, हंड्रेड रुपीज़ हम इसमें से माइनस कर देंगे इंटरनल कॉलम में, और उसके बाद हम यहाँ पर इसको इंटरनल कॉलम को क्लोज करके वन थाउजेंड माइनस हंड्रेड यानी नाइन हंड्रेड रुपीज़ को हम लिखेंगे फाइनल अमाउंट कॉलम में। तो ये हमने दोनों चीज़ें देखी कि अगर सिर्फ उधार क्रय है तो कैसे हम उसकी प्रविष्टि करेंगे और अगर बट्टा भी है साथ में तो उसकी प्रविष्टि हम कैसे करेंगे, और उसके बाद फिर हम इसको टोटल करके क्लोज कर देंगे। बिल्कुल यही रूल हम फॉलो करेंगे जब हम विक्रय बही बनाएंगे। विक्रय बही में भी जो पॉइंट्स दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर एंट्री करेंगे। फॉर्मेट जो है, प्रारूप जो है वो सेम रहेगा जो कि क्रय बही का था। यहाँ पर मान लीजिए हम देखते हैं सोहन को माल बेचा, तो ये हमको खुद समझना है, सोहन को माल बेचा नहीं कि उधार बेचने की बात यहाँ पर हो रही है। ऐसे कंडीशन में हम सबसे पहले डेट डालेंगे और फिर विवरण में हम पूरा का पूरा लिख देंगे सोहन को माल बेचा। अब मान लीजिए पाँच हजार का माल बेचा, तो हम क्योंकि यहाँ पर बट्टा तो है नहीं, तो डायरेक्ट हम पाँच हजार के अमाउंट को फाइनल अमाउंट कॉलम में लिख देंगे। लेकिन सेकंड कंडीशन, जब यहाँ पर बट्टा भी शामिल हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पर होता है अजय को दो हजार रुपये का माल दस प्रतिशत व्यापारिक बट्टे पर बेचा, तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे अजय को माल बेचा, दो हजार रुपये को हम इनर अमाउंट कॉलम में लिखेंगे और फिर हम उसमें माइनस करेंगे दस प्रतिशत बट्टा, यानी कि नीचे हम इसकी प्रविष्टि करेंगे माइनस टेन परसेंट डिस्काउंट, दस प्रतिशत बट्टा, और दो सौ रुपये हम इनर अमाउंट कॉलम में पहले लिखेंगे, फिर उसको क्लोज करेंगे और 2000 माइनस टू हंड्रेड यानी 1800 की जो अमाउंट हमको मिलती है उसको हम यहाँ पर फाइनल अमाउंट कॉलम में लिखेंगे।
और इस तरह से हम इस सेल्स बुक यानी विक्रय बही को यहाँ पर क्लोज कर देंगे। ये हमने बात कही क्रय बही और विक्रय बही की। इसके साथ साथ हम प्राप्य विपत्र बही, देय विपत्र बही भी ठीक इसी प्रकार से बना सकते हैं। क्रय वापसी बही, विक्रय वापसी बही भी हम ठीक इसी प्रकार से बना सकते हैं। और जब हम बात करेंगे रोकड़ खाता की, तो हमको ध्यान में रखना है कि रोकड़ से संबंधित यानी कि नगद व्यवहार से संबंधित जितनी भी प्रविष्टियां हैं वो सबकी सब प्रविष्टि हमको रोकड़ बही के अंतर्गत करनी होगी। आगे खाता बही के अंतर्गत हम देखेंगे कि क्या है रोकड़ बही और किस तरह से उसमें प्रविष्टियां की जाती हैं। दोहरा लेखा प्रणाली के दूसरे क्रम में हम बात करेंगे खातों के वर्गीकरण की। क्लासिफिकेशन किस तरह से किया जाता है खातों का। हमने प्रारंभिक प्रविष्टियां देखी, जनरल देखे, जिसमें हमने देखा कि सभी तरह के व्यवहारों को एक साथ जनरलाइज कर दिया जाता है, एक साथ उनको पंजीबद्ध कर दिया जाता है, चाहे वो नगद व्यवहार हो, चाहे उधार व्यवहार हो, व्यक्तिगत खाते से संबंधित हो, वास्तविक खाते से संबंधित हो या अवास्तविक खाते से संबंधित हो। लेकिन कई बार अलग-अलग तरह के खातों के बारे में जानकारी अगर प्राप्त करनी हो तो पंजी प्रविष्टियों से यानी कि जनरल से ऐसी जानकारियां प्राप्त कर पानी काफ़ी कठिन हो जाती हैं। वास्तव में देखा जाए तो एक नियम भी ये कहता है कि जो भी लेखे किए जाएं वो बहुत वैज्ञानिक ढंग से किए जाने चाहिए, व्यवस्थित ढंग से किए जाने चाहिए, क्योंकि वैज्ञानिक तकनीकों का प्रयोग करते हुए व्यवस्थित ढंग से लेखा करते हुए जो कार्य किया जाता है उसी का नाम हम लेखांकन कहते हैं, उसी को हम बही खाता एवं लेखाकर्म कहते हैं। तो क्यों ना इनको व्यवस्थित कर दिया जाए, ये सोचकर दूसरा जो स्टेप है वो हम हाँ, हमने प्रारंभ किया। तो दोहरा लेखा प्रणाली में जब जनरल एंट्री समाप्त हो जाती है तो आगे जो कार्य किया जाता है उसको हम कहते हैं वर्गीकरण। वर्गीकरण में क्या होता है कि अलग-अलग खातों को, अलग-अलग तरह के जो व्यवहार होते हैं उनको अलग-अलग खातों में या उनके नाम से संबंधित खातों में बांट दिया जाता है, वर्गीकृत कर दिया जाता है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो खाते होते हैं उसको जब हम जनरल टू लेजर ट्रांसफ़र करते हैं, जनरल से ही हम उन व्यवहारों को उठाते हैं और लेजर यानी कि लेजर पोस्टिंग जब हम उनकी करते हैं तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया खतौनी यानी कि लेजर एंट्री कहलाती है। तो आइए कुछ उदाहरण के आधार पर देखें कि किस तरह से प्रारंभिक लेखे जो होते हैं, जनरल जो होते हैं, उनको खतौनी उनकी कर दी जाती है, उनको लेजर में डाल दिया जाता है।
यहाँ पर हम देख रहे हैं एक क्वेश्चन जिसमें हम जनरल एंट्रीज के कुछ पॉइंट्स देख रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले देखते हैं हमारी एंट्री हुई है cash account debit to capital account, व्यापार प्रारंभ किया। सेकेंड एंट्री हम यहाँ पर देख रहे हैं purchase account debit to cash account, यानी नगद माल खरीदा रहा होगा। तीसरी एंट्री हम यहाँ पर देख रहे हैं cash account debit to sales account, यानी नगद माल बेचा। चौथी एंट्री हम यहाँ पर देख रहे हैं salary account debit to cash account, और पांचवी एंट्री यहाँ पर हम देख रहे हैं cash account debit to commission account. इन पांचों एंट्रीज को अगर हम लेजर इनका हम करना चाहें, वर्गीकरण करना चाहें, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कितने सारे खाते प्रभावित हो रहे हैं। चाहे तो हम इन सभी खातों का अलग-अलग वर्गीकरण करके बहुत सारे अलग-अलग खाते यानी कि लेजर बना सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि हमको यहाँ पे कैश अकाउंट भी दिख रहा है, फर्स्ट एंट्री में हमको कैपिटल अकाउंट भी दिख रहा है, परचेस अकाउंट भी दिखाई दे रहा है, सेल्स अकाउंट भी है, सैलरी अकाउंट भी है, कमीशन अकाउंट भी है। तो इतने सारे अकाउंट हम अलग-अलग बना सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे इनकी पोस्टिंग की जाती है। यहाँ पर हम लेजर का एक प्रारूप देख रहे हैं, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि फर्स्ट कॉलम में डेट लिखी जाती है, उसके बाद पर्टिकुलर एल एफ यानी कि खाता पृष्ठ, ये जो पक्ष है ये पूरा का पूरा डेबिट पक्ष हो गया, और इसी में हम आगे बढ़ते हैं और क्रेडिट पक्ष में पहुंचते हैं। फिर से हम इसको कंटिन्यू करते हैं, फिर से डेट आती है, फिर हम देख रहे हैं पर्टिकुलर आता है, फिर एल एफ कॉलम आता है और फिर आता है क्रेडिट साइड का अमाउंट कॉलम। तो दोनों साइड बराबर बराबर कॉलम है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो हमारे लेफ्ट हैंड साइड का जो पूरा प्रोफार्मा है ये हमारे लिए डेबिट साइड है और राइट हैंड साइड का जो पूरा प्रोफार्मा है ये हमारे लिए क्रेडिट साइड है। इसको शो करने के लिए हमको दोनों कॉर्नर में डेबिट और क्रेडिट मेंशन करना होता है, ये बहुत ज़रूरी है। अब हम हमारा जो प्रारूप है वो हर क्रम में यही रहेगा, चाहे हम क्रय खाता बनाएं, विक्रय खाता बनाएं, रोकड़ खाता बनाएं या फिर जो भी पॉइंट्स जनरल में हमको दिखाई देते हैं, जो भी खाते हमको बनाने हैं, प्रारूप सबके लिए एक ही होगा। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पर रोकड़ खाता बनाते हैं, क्योंकि रोकड़ से संबंधित प्रविष्टियां हमको इस पूरे जनरल में ज़्यादा दिखाई दे रही हैं। यहाँ हम देखते हैं कि हमारी जो फर्स्ट एंट्री हुई है वो है cash account debit to capital, रोकड़ खाता डेबिट पूंजी खाता से। ऐसी कंडीशन में सबसे पहले हमको ये देखना होता है कि हम कौन सा खाता बनाने जा रहे हैं। यहाँ हम बनाने जा रहे हैं कैश अकाउंट।
अब इस फर्स्ट एंट्री में हमको देखना है कि कैश क्या हो रहा है, डेबिट कि क्रेडिट। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि कैश जो है वो डेबिट हो रहा है, तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में हमको अपोजिट एंट्री करनी है। अपोजिट मीन्स प्रत्येक व्यवहार के दो पक्षकार हैं, अगर एक डेबिट है तो दूसरा क्रेडिट, यानी कि एक पक्ष दूसरे पक्ष का अपोजिट। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कैश अकाउंट डेबिट है तो इसके अपोजिट एंट्री है कैपिटल अकाउंट। तो यहाँ हम कैश अकाउंट के डेबिट साइड में लिखेंगे टू कैपिटल अकाउंट और डेबिट में ही अमाउंट साइड में हम उसकी अमाउंट को लिख देंगे। सेकेंड एंट्री में हम देख रहे हैं purchase account debit to cash account. हम कौन सा अकाउंट बना रहे हैं? कैश। हमको अपने दिमाग में ये फिट करके चलना है कि हम कौन सा अकाउंट बना रहे हैं। हम बना रहे हैं कैश अकाउंट। सेकेंड एंट्री में हम देखेंगे कि कैश क्या हो रहा है, डेबिट या क्रेडिट। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कैश अकाउंट जो है वो क्रेडिट हो रहा है, तो इस कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम इसकी अपोजिट एंट्री लिखेंगे। तो अपोजिट क्या है सेकेंड एंट्री में? कैश के अपोजिट है परचेस। तो यहाँ हम कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखेंगे बाय परचेस अकाउंट और फिर अमाउंट लिख देंगे क्रेडिट साइड में। थर्ड एंट्री हम देख रहे हैं यहाँ पर हो रही है cash account debit to sales account. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ कैश अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में फिर हम अपोजिट एंट्री लिखेंगे, अपोजिट यानी कि सेल्स। तो यहाँ हम कैश के डेबिट में लिखेंगे टू सेल्स अकाउंट और उसकी अमाउंट लिख देंगे। फोर्थ एंट्री हम देख रहे हैं सैलरी पे कर रहा है और जनरल एंट्री यहाँ पर हो रही है salary account debit to cash account, यानी कि कैश क्या हो रहा है, क्रेडिट। बार बार हमको फोकस करना है हम जो अकाउंट बना रहे हैं उसको, हम बना रहे हैं यहाँ पर कैश अकाउंट। तो इस फोर्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि आ, कैश क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है। तो इस कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम अपोजिट लिखेंगे, अपोजिट क्या है इसके, सैलरी। तो यहाँ हम कैश अकाउंट के क्रेडिट में लिखेंगे बाय सैलरी अकाउंट और वहां पर उसकी अमाउंट हम लिख देंगे। फिफ्थ पॉइंट हम देख रहे हैं कमीशन रिसीव की एंट्री हुई है cash account debit to commission. तो यहाँ हम क्योंकि कैश अकाउंट डेबिट हो रहा है तो अपने कैश अकाउंट के डेबिट साइड में हम लिखेंगे टू कमीशन और डेबिट में ही उसकी अमाउंट हम लिख देंगे।
अब इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो जनरल था उसके बेस पे हमने एक कैश का लेजर यानी खाता बही, रोकड़ खाता जिसको हम कह सकते हैं, वो हमने तैयार कर लिया है। बिल्कुल इसी तरह हम क्रय खाता बना सकते हैं। यहाँ पर हम सेम टू सेम ऐसा ही एक फॉर्मेट बनाएंगे और यहाँ हम प्रश्न में देख रहे हैं कि क्रय से संबंधित केवल एक पॉइंट हमको यहाँ पर मिल रहा है, जिसमें हमने लिखा है क्रय खाता डेबिट रोकड़ खाता से, purchase account debit to cash account. अब हम कौन सा खाता बना रहे हैं, सिर्फ हमको इस पे फोकस करना है। हम यहाँ पर बना रहे हैं परचेस अकाउंट यानी कि क्रय खाता। हमको ये देखना है कि इस एंट्री में क्रय खाता क्या हो रहा है, परचेस अकाउंट कहाँ पर है। तो परचेस अकाउंट यहाँ डेबिट में है, तो हम अपने परचेस अकाउंट के डेबिट साइड में अपोजिट एंट्री करेंगे। फर्स्ट इस एंट्री में अपोजिट क्या है, परचेस के अपोजिट है कैश, तो हम परचेस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखेंगे टू कैश अकाउंट। और भी बहुत सारी एंट्रीज होती हैं, जब हम जनरल बनाते हैं तो हम देखते हैं कि परचेस से रिलेटेड बहुत सारी एंट्रीज आती हैं, सेल से रिलेटेड बहुत सारी आती हैं, और जितने अवास्तविक व्यय होते हैं, आय होते हैं, उनसे रिलेटेड भी बहुत सारी एंट्रीज आती हैं। तो सभी जितने भी प्रविष्टियां उसमें की जाती हैं, सभी से रिलेटेड जितने भी खाते हैं, सभी आय व्यय लाभ हानि के खातों को अलग-अलग हम खतौनी कर सकते हैं, अलग-अलग उनका क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण कर सकते हैं।